नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों आपके घर परिवार की पीछे भूत छोड़ दिया है इस नाम की नारी या फिर इस नाम की औरत जेंदोसों, हम आप श्रीव को बता दें कि यहाँ औरत, पिछले कई महिनों शे, पिछले कई शालों शे आपके उपर तांत्री किर्याबी करवा रही है, और इनके ही कालाजादों के कारण, आपके कारे अक्षर बनते बनते बिगड जाते हैं, इनके कारण आपके जुनकाल म खत्म हो जाए, तो या एक और श्री इंतर करती है, और आपके जुनकाल में कोई दुश्रा बाधा खड़ी कर देती हैं, जिनके कारण आप फिर शुलाज जाते हैं, यूँ कहें तो आपके जुनकाल में बिरिद्धी कम हो गई है, इस नाम की नारी के वज़शी, जिया दो दोसों, आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें, और शुरूश लेकर इन्हें अंतर तक जरूर देखेगा, कि दोसों, यह नारी आपके जुनकाल के लिए बहुत बड़ा, खतरनाग शाबित होने वाली है, जिया दोसों, श्रमधान आज की वीडियो में हम आ आज की वीडियो में हम आपको इशनारी का नाम भी बताएंगे, शाति केसे आप इनसे बश रखते हैं, कौन शुपायों को आपको करना चाहिए, कौन शे मंत्रों का आपको जाप करना चाहिए, ताकि इन बधाउश आप पूरी तरह मुक्त हो जाए, उश्रे पहले दोसों जो भी माकाली के शच्चे भग दें, दोसों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें, और कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन से जय माकाली रख्चा करो, जरूर लिखेगा, दोसों माकाली का शक्त इतना खाश है, कि जनके भी जनकाल में इनका आँख पड़ जाए, ज शादे चनल पर नए हैं, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन को प्रेश कर दें, माकाली का शच्रबाद आप शबी की जनकाल पर शदेब रहेगा, जिया दोसों, तो आई दोसों बात करते हैं, सबसे पहले दोसों आपको बता दें, कि आप अपने जनक काल में चाहते हैं, लेकिन दोसों, इनके शाति-शात जोगी आपके शगे शम्मंदी हैं, जो भी आपके पास जाते हैं, जो भी आपके दिल के करीब हैं, दोसों, आप भी कुशे अपने जीवन की जो भी बाते हैं, जो आने वाली क्रेकलाप हैं, उन शबी की जो आ रही है यहीं się शरुवात होती है दोस्थ लीडर सब्सक्रानाइब बता दें की बहुत कुछ करने प्रयाश करते। ऐसे आप इन बातों को शमय शमय पर नज्राड़ करते आ रहे हैं। दोसनों याद किए dona die की पिछले शिम intentral में आप शिविकी जिवलांकाल में एशिद कई लोग आए हैं। जो कि आपके शात रहकर आपको धोखा भी दिये हैं कि दोसनों धोखा दिने के बाद आप से मिलने के ये बहुती प्रकार के जो है कारी भी की हैं आपके शामने अच्छे बनने के कारी भी वो लोग करते हैं और दोस्तों फिर आप अपने दिल को उनके आगे हार बेटते हैं तो दोस्तों ये आपकी शबसे बड़ी गलती है क्यों दोस्तों भगवान श्री किष् पहीं रहेगा आप उन पर यकिना करें न कृतिए तो और यह इंसान इस इंसान कि आपको एक लिए पहचान करना है और उनीसे फिरीफ उन जाना है जे शरूरस बास बाध भी आप आपके जुनकाल में करिपरखार की टोटके कराते हैं जिसे दोस्तों आपको चती आपको नुक्षान होते हैं तो दोस्तों आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है इसके उपराने दोस्तों आपके जुनकाल में एक ये शबसे बड़ी गलती है तो दोस्व आपको युंकाल में बातों का ध्यान रगना है जब भी कोई इंसआन अपने दुख लेकर आपके पास आ तो आपने ना करने की हिम्मत है और आप उनकी आप जेखें लोग men आज के इस दौर में पेशा बहुत ही अच्छा है तो एक तरफ बहुत ही बुरा भी है जितना पहले बात करते थे दोस्तों पीछे आप इसक्राइब लिए कुछ गलत करती तो दोस्तों आपको इन बातों का दियान रखना है अपने जुन्काल में कोई बातों और आप पहा उहाएब पाथ सकते का में? आप बिल्कुल ही ना पड़े तो दोसों इन बातों को आप अपने जुनकाल में ध्यान रखें कि यो दोसों एसे ही गलतियां होती है जो कि आपके जुनकाल में आप करते हैं और दोसों आगे चल कर वह है गलती विशार रुप धारन करके कि आपके जुनकाल में कई परकार के शमच्याहों का कारण बनते हैं जे दोसों और यही लोग आगे चल कर आप शबी की जुनकाल में टोटके भी करवाते हैं भूद भी चोड़ते हैं बहुत परकार की जो इनके उपर हो शक्ती है वे शबी कार्यापके उपर ये करने लगते हैं दोस्तों आपको बता दें कि इन शबी बातों को बिल्कुल ही दियान्श शुनिएगा क्यों दोसों इन बातों को आप बहुत ही गौर्ष चुने दोस्तों आपको बताया दी कि जो भी व्यक्ति इन शेवी बुरे शक्तियों के चपेट में आ जाते हैं जो भी इनके रख रखाव में भी आ जाते हैं तो दोस्तों उनका श्वेंग पर नेंतरम नहीं रहता वह खुद से कोई कारें शोच न जाना उदाशिन और गुम्चुम रहना वह व्यक्ति शुरू कर देता है हमेरे साब गुश्यल हो जाता है और चिच्चिड़ा पन आने लगता है चेरा भी पिला परने लगता है भू को जादा लगती है अचाना कि कोई रोग हो जाता है और जब दॉक्टर शीलाज करवात करते हैं तो कुशी का पता भी नहीं चलता दुरुबाग होना और बड़े ही हानी का हो जाना इसके अलावा भी बहुत शारी बातें शामने आती है जया दोस्तों तो अगर इनमेंशी कोई भी चीज आपकी जुनकाल में आपकी पार्यों महाल में किसी के शाथ हुआ है तो तांत्रिक के लिए जादू तोना या फिर नजर दोश का ही चाल है तो दोस्तों इनिश्वी बचने के लिए अब आपको कौन शेव उपाय को करना चाहिए चली दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आपको प्रती दिन अपने घर को गाय के गोवर्षी लिपाव करना है जै दोस्तों बातों को बहुत ज्यादा ध्यान शुटने दोस्तों प्रती दिन आप गाय के गोवर्षी अपने घर बाहर का लिपाई करें शाथी जो गोमूत्र होता है उन्हें अपने घर के चारों और हर रोज छिडगाउं करें जहें हम आप शुबढारतें कि गिरियाय होती है वह हमेशा आधी रात को किया जाता है जहें iza की कोई उन्हें तोक न दे श कोई अगला व्यक्ति टोक दे तो दोसों उनका अशर नहीं होता तो दोसों जब भी आप गाय के मुझ से घड़ का छिड़काव करते हैं तो दोसों आज पस आपके कोई बेना हो चुपके श्याप एश्यप करियाए करें ज़्या दोसों ना ही घर के व्यक्ति हो ना ही पाहर क थोड़ा थोड़ा करके छिड़काव कर देना है साती प्रति दिन एक शुपाड़ी शाबुत अर्पन करें गनेश जी को हरोज किसी दरित्र नरायन को एक कटोरी भर कर अनकाभी दान करें शाती लहशुन का रश और हिंग मिला ले और इन्हें शुमा दे जो भी आपके घर परिशक्तियों से प्रिशान है आपको बता दें कि दृसिवas करें घर में तुल्सी का पोधा ना हो तो घर में ही तुल्सी का पोधा अपने आंगनoben में जरूरो लगाए अगर है तो दोस्त भाश म तूल्सी कि आप अराश नहीं करें तूल्सी को धुप दीव दिखाएं गी का भी दीपक जलाशक्ते हैं, बहुती कारगर उपाय है। रात दिन पवित्र होकर शुबा श्राम दो दो गरबत्ती महाकाली के लिए जलाएं और उन्षे अपने शरीर और घर की रक्षा के लिए प्रात्ना करें। कि है माँ, अब हमें अपने जुनकाल में जो भी बधाएं हैं, उन्षे मुक्ति दीजिए, जो भी गलतियां हमशे हुई हैं, उन्हें माँप कर दीजिए। माँ, हमें अपने शरण गती में रखीए। दोस्तों ऐशा आपको प्रात्ना करना है। दोस्वों मीद करते कि आज कर यह जनकारी आप शिभी को बहुत यदा पशन आया होगा दोस्वों पसंद आये तो दोस्वों वीडियो को जरूर लाइक करें और शाती चैनल को भी स्ब्सक्राइब कर लें ताकि और शी बहुत इं महत्पून जनकारी आप तक सबसे पहले पहुँशके धन्यवाद